दोस्तों, कुछ लुटेरे लोग, कुछ चोर लोग, या उनको मजबूर भी कह सकते हैं, कुछ मजबूर लोग आपको अमीर बनाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आप लखपति, करोड़पति बने, क्योंकि लूटने वालों का यही धंधा है। मेरे देश की भोली जनता है, जो भी इनकी मीठी बातें और बड़ी-बड़ी बातों में आएगा वो लुट जाएगा। इसलिए मेरे देशवासियों, इनकी बातों में न आना और खुद को बचाना। लेकिन पहले आपको बता दें कि ये आपको मूर्ख कैसे बनाते हैं और कैसे आपको लूटा जा रहा है। तो मेरे देशवासियों, मेरे किसान भाइयों, मैं चार तरीकों की बात करूंगा। जो हमारा चैनल है, जैसे कृषि से संबंधित हम बातें आपको बताते हैं, कृषि से जुड़ा हुआ चैनल है, लेकिन हर चीज़ आप कोई भी व्यवसाय लीजिए वो डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप से कृषि से ही जुड़ा हुआ है। तो ये जो बातें हैं वो सभी के लिए है, सभी को जाननी जरूरी है। तो उन चार में से सबसे पहली मैं जो बात करूंगा कि वो पहला तरीका जिससे वो आपको अमीर बनाना चाहते हैं, पहला है moti ki kheti के नाम पर। आप ये बात तो भली भांति जानते हैं कि कोचिंग सेंटर चलाने वाले दूसरों को नौकरी लगवाने के लिए कोचिंग देते हैं और दावा करते हैं कि 100% जो है आपका एग्जाम पास हो जाएगा, अगर आप यहाँ से कोचिंग लेंगे हम आपको नौकरी लगवा कर छोड़ेंगे। लेकिन वो खुद कभी नौकरी नहीं करते हैं, क्योंकि उनको कोचिंग से जो है लाखों रुपए की कमाई होती है। और मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि कमाई जो है वो moti ki kheti करने में नहीं है, कमाई है moti ki kheti के लिए ट्रेनिंग देने में। मैंने एक वीडियो भी डाला था moti ki kheti पर, उसमें भी, अ, जो बहुत से लोगों के कमेंट आए और वो ये चाहते थे कि मैं ये वीडियो हटा लूँ। उनकी मंशा यही थी कि मैं जो सच है वो लोगों को ना बताऊं, इस वीडियो को मैं डिलीट कर दूं, अ, को-, इस बारे में जो सच्चाई है लोगों के सामने ना लाऊं, ये ना बताऊं कि इसमें आप जो है 5 से 10 हज़ार रुपये जो कमा सकते हैं, बल्कि मैं ये बताऊं कि आप इसमें महीने के जो है लाखों कमा सकते हैं और आप इससे थोड़े ही सालों में करोड़पति बन सकते हैं। क्योंकि जो moti ki kheti है उसकी ट्रेनिंग देने के लिए और उसकी जो है न्यूक्लियस खरीदने, उसके सीप खरीदने के लिए आपको पैसे की ज़रूरत पड़ेगी और ट्रेनिंग देने वाले जो हैं उन्हीं से आप जो है वो रिकमेंड करेंगे कि आप यहीं से न्यूक्लियस खरीदिए, यहीं से सीप खरीदिए, कोई भी आपको किसी तरह की गाइडेंस चाहिए, कुछ भी चाहिए आप यहीं से खरीदिए। तो फ़ायदा ट्रेनिंग देने वालों का है। वो ये बोलेंगे कि हम आपका खरीदेंगे, हम आपका मोती इतने में खरीद लेंगे, आ, आपका पूरा सहयोग करेंगे, आप ये काम कीजिए, हम ये कर देंगे, हम वो कर देंगे। लेकिन आप वहाँ से ट्रेनिंग लेने के बाद आपको असलियत मालूम होगी जब आप प्रैक्टिकल करने की सोचोगे कि यार मैं कहाँ फंस गया, ये तो मेरे बस की बात नहीं है, क्योंकि इसमें थोड़ा टेक्निकल वर्क है और थोड़ा सा पैसा भी लगता है और जो कमाई है वो इतनी नहीं होती है जितनी वो बताते हैं।
क्योंकि चाइना है, कोई भी हमें चीज़ चाहिए वो चाइनीज़ हमें मिल जाती है और सस्ते जो है प्रोडक्ट मिल जाते हैं। इसी तरह से जो पर्ल मार्केट है उसके अंदर जो है वो जो व्यवसायी हैं चाइना से जो है पर्ल इंपोर्ट करते हैं, वहाँ का यूज़ करते हैं। हमारे यहाँ का पर्ल हमें बेचने में बहुत मुश्किल होती है, ज़्यादा मेहनत लगती है और उसको बेचने में हमारे पसीने छूट जाते हैं। तो थोड़ा सा सोच समझ कर अगर करना चाहते हैं तो सोच समझ कर कीजिए। तो इस तरह से मैं तो यही कहूँगा, कोई भी काम करे थोड़ा सा संभल के कीजिए और बहकावे में मत आए किसी के। और दूसरी अब बात करते हैं, दूसरी बात करते हैं हम kesar ki kheti की। जो ये कंपनियां वाले हैं, जो हमारी भोली भाली जनता को, जो हमारे भोले भाले किसान हैं, उनको जो है अपने खेत में केसर उगाने के सपने दिखाते हैं। और मैं सोशल मीडिया पर जैसे अखबारों में जो है इनकी कहानियाँ लिखी जाती हैं, गांव की किस्मत बदल दी, गांव की किसान की किस्मत बदल गई, इतना ये हो गया वो हो गया, और केसर की जो फसल है लहलहाती हुई दिखाई जाती है कि देखिए किसान ने जो है केसर की फसल उगा दी है और ये लाखों करोड़ों रुपए इससे कमा रहा है। और इसकर देखकर लगता है कि जो मेरे देश की प्रेस मीडिया है वो अनपढ़ है, क्योंकि जो वो सैफरॉन और साफ्लावर का फ़र्क नहीं समझ पा रही है, क्योंकि जो सैफरॉन है वो केसर है और जो साफ्लावर है जो अमेरिका की फसल है, जिसको कुसुम या करड़ी भी कहा जाता है, जिसको खाने का तेल जो है उसे निकाला जाता है, उसका इस्तेमाल किया जाता है, जैसे प्रोडक्ट आता है सफोला। और जो American kesar है उसको नाम देकर इसके जो बीज है महंगे दामों पर बेचा जा रहा है, उसकी खेती के लिए किसानों को प्रेरित किया जा रहा है, मूर्ख बनाया जा रहा है और लाखों कमाने के सपने दिखाए जा रहे हैं। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि इनसे भी बच के रहना। और तीसरी जो अगर बात करें वो है सात से आठ साल में आपको लखपति करोड़पति बनाने की पेड़ पौधों के द्वारा। बहुत सी प्राइवेट नर्सरी वाले इतनी वीडियो डालते हैं, एक ना एक वीडियो जो है सब देख लेते हैं कि जो है नीलगिरी सफ़ेदे से इतने लाखों कमाएं, sagwan ki kheti करें, दस साल में आप करोड़पति बने। और भी बहुत से जो है पौधे उनके नाम लेकर जो है वो ठगने की कोशिश करते हैं। उनका सिर्फ एक ही मकसद होता है, अपनी जो कमाई है, जो अपने पौधे उन्होंने तैयार किए हैं, उन पौधों को आपके खेत में लगाएं, आपसे पैसे लें, एक पौधे के जितना मैक्सिमम हो सके उससे प्रॉफिट लें। उनको बहुत एक अच्छी इंटरनेशनल वैरायटी बताकर बेचते हैं कि ये जो वैरायटी है दो साल में तीन साल में जो है आपको नींबू देने लग जाएगी।
ये पौधा जो है इतने बड़े-बड़े इस पर पपीते लगेंगे और जो ये वैरायटी है इस पर ये होगा, इस पर ये होगा, वैसा कुछ नहीं होता है, वो सिर्फ आपको ठगते हैं। और मैं तो ये कहूँगा जो ये नीलगिरी सफ़ेदे इनको लगाने के लिए आपको जो प्रेरित करते हैं कि वो सफ़ेदा तो कोशिश करिए कि न लगाएं, और लगाएं तो ऐसी जगह पे आप लगाएं जो दलदल जहाँ पर है, पानी की ज़्यादा मात्रा है, क्योंकि जो सफ़ेदे का पौधा है, पेड़ है, वो बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है ज़मीन से पानी लेता है, ज़मीन को बंजर की तरह बना देता है। अगर कई साल चलता रहे सफ़ेदा सफ़ेदा उसी ज़मीन पे, और आस पड़ोस की जो ज़मीन है वहाँ भी कुछ ऐसे ही हालात पैदा कर देता है। कोशिश कीजिए सफ़ेदों को ना लगाएं। हालांकि कुछ और चीज़ें हैं, प्रॉफिट मिलता है, लेकिन वो प्रॉफिट इतना जल्दी नहीं मिलता जितना कि आपको बताया जाता है। आपको सात आठ साल दे दिए जाते हैं कि सात आठ साल पे आप जो है करोड़पति बन जाओगे, लेकिन मेरे भाई मेरे मित्रों उसमें कम से कम पंद्रह बीस साल तो मान के चलिए। कुछ ऐसे पौधे हैं उनकी जो मोटाई है वो होती है, उसके बाद उसका जो पौधे की गुणवत्ता है उसी के आधार पर अलग-अलग पौधों के अलग-अलग रेट होते हैं। लेकिन इतना जल्दी इतना मैच्योर कोई पौधा होता नहीं है कि आपको सात आठ साल में एक पौधा जो लाखों में बिके। चौथी जो बात मैं करूंगा वो है बहुत से जो औषधीय पौधे हैं वो खरीदने के आपको बाई बैक गारंटी के साथ जो है पौधे बेचे जाते हैं। आपसे बोलते हैं कि हम करार भी करेंगे। जैसे एलोवेरा है, बताया जाता है कि बहुत महंगा बिकेगा और आपको बेचा भी जाता है, आप लगाते भी हो, लेकिन बेचने के टाइम पर वो उनमें बहुत सारी कमियां निकालते हैं। इसका साइज छोटा हो गया, ये तो पतला हो गया, इसके अंदर जूस की मात्रा नहीं है, इसके अंदर ये नहीं है, इसमें तो बीमारियां आ गई। उनको कुछ ना कुछ बहाने चाहिए होते हैं उस एग्रीमेंट को टालने के। वो कोशिश करते हैं अगर हमें खरीदना भी पड़े तो इतना कम रेट बताएं कि सामने वाला खुद ही मना कर दे कि भाई मैं आपको नहीं बेच सकता, इससे तो मेरा खर्च भी नहीं निकलेगा। तो आप खुद समझ सकते हैं। मार्केट की डिमांड आपको खुद देखनी होगी, क्या चल रहा है, कहाँ पर किस चीज़ की डिमांड है, वो सर्वे आपको खुद करना पड़ेगा, ना कि जो ये कंपनियों वाले नर्सरियों वाले बताते हैं, इनके कहने पर मत चलिए।
जो सोशल मीडिया पर यूट्यूब वाले हैं, दूसरे हैं, उनके कहने पे मत चलिए, मेरे कहने पे भी मत चलिए, खुद का थोड़ा सा दिमाग लगाइए, वरना जो आप अब हैं उससे भी जाते रहेंगे। सोशल मीडिया को तो भूल जाइए, सत सेवेंटी एटी परसेंट झूठ ही झूठ है। आप कुछ भी सर्च कर लीजिए, पपीते के बारे में सर्च करिए, सेब के बारे में सर्च करिए, मूली के बारे में सर्च करिए, मिर्च के बारे में सर्च करिए, टमाटर के बारे में सर्च करिए, आपको ऐसे कई इतनी वीडियोस मिल जाएंगी कि आपको दो महीने में दो लाख कमाए, पाँच महीने में दस लाख कमाए, दस महीने में करोड़पति बने। मैं आपसे कहूँगा कि अगर आपको सलाह लेनी है तो कृषि विभाग के जो अधिकारी हैं, कर्मचारी हैं, जो आपका कृषि विज्ञान केंद्र है, जो आपका बागवानी का है, और भी कृषि से जुड़े हुए जैसे मछली पालन का है या कोई भी, अगर आप कोई नया काम शुरू करना चाहते हैं तो वहाँ से थोड़ा सा फीडबैक लीजिए, क्योंकि वो थोड़ा सा घूमने फिरने वाले होते हैं फील्ड के अंदर, उनको पता होता है थोड़ा सा कि इस चीज़ की डिमांड है, इस चीज़ का ये हो रहा है, इसकी तरफ जो है लोग जा रहे हैं। थोड़ा सा उनसे भी इंटरेक्शन कीजिए, उनसे भी जानने की कोशिश कीजिए। कोई भी, चाहे आपको नई वैरायटी लगानी है, कुछ भी अपने खेत में उगाना है, कुछ नया आपको करना है, तो वहाँ से एक बार उनसे ज़रूर मिलिए, ना कि आप कोई वीडियो देखकर उससे प्रेरित होकर कुछ ऐसा काम कीजिए। तो मैं यही कहूँगा कि इन लोगों से बचे जो ये आपको अमीर बनाना चाहते हैं। अमीर मत बनिएगा, जो हैं वो भी नहीं रहेंगे।